हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप लोग सब बहुत ही अच्छे होंगे। मैं कह रही हूँ मैं बहुत अच्छी हूँ क्योंकि पॉजिटिव थॉट के साथ इंसान को आगे बढ़ना चाहिए। ये तीज के अगले सुबह की नहीं बल्कि उसके अगले सुबह की ग्यारह तारीख की ये वीडियो है। शाम का समय है, दिन भर हम लोग इसी तरह लेटे हुए थे आ, क्योंकि कल बारह तारीख है। कल जो है मम्मी को आई जी I am S जाना है फाइनल रिपोर्ट लेने के लिए। बारह को जाना है, देखते हैं बारह को क्या होता है और फिर तेरह को क्या होता है, क्योंकि तेरह मैंने आपको पहले ही बता बता दिया था क्योंकि वीडियो चूँकि लेट से जा रहा है तो मेरे पास अपडेट आ चुका है, इसीलिए मैं आपको पहले ही बता दे रही हूँ कि तेरह अक्टूबर को ऑपरेशन का डेट मिल गया है। लेकिन अभी तक तो हम लोगों को पता नहीं था। जिस तरह की अभी आप ब्लॉगिंग में देख रहे हैं तो यहाँ पर शाम का समय था, दिन भर इसी तरह से बिखरा रहा घर वर इसी तरह से। तो शाम में मैंने सब कुछ फिटफाट किया, किचन में मैं आटा मिला कर आई हूँ। आज कुछ स्पेशल बनने वाला है। तो यहाँ पर आ, मैंने क्या किया कि अब बेडशीट वगैरह ठीक किया क्योंकि दिन भर इसी तरह व्रत करने के बाद एक दो दिन संभलने में समय लग जाता है। साड़ी वगैरह तो मैंने दस तारीख को ही धो लिया था। एक साड़ी इसमें ये भी है जो मैंने मम्मी को दिया था बाबू के बर्थडे में पहनने के लिए, तो मम्मी को ब्लाउज मेरा नहीं आया था तो मम्मी अपना ब्लाउज पहनी थी। और बर्थडे डे का वीडियो सेलिब शेयर नहीं कर पाई हूँ, क्लिप कहीं मिस हो गया। मैं बहुत ढूंढती हूँ, ढूँढने का उतना समय भी नहीं मिलता है, तो कभी ना कभी मैं ज़रूर शेयर करूँगी अपने बेटे के बर्थडे का वीडियो। बहुत ही अच्छे से मैंने डेकोरेट किया था और मनाया था। तो यहाँ पर मैंने बेडशीट वगैरह ठीक कर दिया है, किचन में आटा वगैरह सब कुछ मिला लिया है। आज कल सुबह चूँकि हॉस्पिटल जाना है, मेरा भाई जहाँ पटना में अपने कॉलेज के आसपास ही रूम लेकर रहता है या लॉज में रहता है, तो वहाँ से वो अभी आएगा। तो उसने कहा था दीदी कुछ स्पेशल बना लो, आ, कल मम्मी देख को डॉक्टर देखेगा, पता नहीं क्या कहता है क्या नहीं। तो मम्मी बोल रही थी कि कुछ खीर उर अच्छा ऐसा बना लो, तुम्हारे हाथ का खीर खाने का मन करता है। तो मैंने कहा ठीक है तुम आ जाओ, देखते हैं क्या कुछ बना पाते हैं। तो यहाँ पर मैंने बेडशीट ठीक कर लिया, जो भी बेडशीट उतारा है उसको मशीन में डाल दूँगी, लगे हाथ धो दूँगी। पाइप जो वॉशिंग मशीन का है तो वो उसमें पानी अंदर नहीं जा रहा था, तो वाशरूम में ही डायरेक्ट पाइप को लगा देती हूँ। और यहाँ पर जो भी साड़ी है उसको फोल्ड कर दे रही हूँ। ये जो मम्मी तीज में साड़ी पहनी थी इसमें फॉल पिको नहीं हुआ है, दुकान में देना है, मुझे समय नहीं मिल रहा है, तो इसमें इसको भी फोल्ड करके और सीधा चलेंगे अब हम लोग किचन। तो यहाँ पर मैंने आटा मिला दिया था, तो मम्मी ने कहा कि आज मैं रोटी बना देती हूँ क्योंकि तुम तो करती ही रहती हो लगातार, माँ तो माँ होती है और मम्मी कुछ करे ना करे लेकिन मम्मी मेरे पास होती है तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। तो मम्मी खीर बोली ही थी, तो मैंने कहा कि चलो आज खीर बना लेते हैं। तो भाई को बोला कि भाई मेरा आ गया था, तो मैंने कहा, भाई बोला क्या बनाओगे, मैंने कहा मशरूम की सब्ज़ी। बोला और, तो मैंने कहा खीर। बोला और, अब वो और और करते जा रहा था, आइटम बढ़ते जा रहा था। उसने तो पुलाव दाल वगैरह कहा, लेकिन मैंने कहा नहीं, मैं तो वो नेक्स्ट टाइम कुछ अच्छा से रिपोर्ट आ जाए अस्पताल का फिर बनाऊंगी, और उसमें मेहनत भी है, अभी मेरा मन नहीं कर रहा है। तो ये दही की कढ़ाई जिसको कि धोने के लिए मैंने रखा है, और इधर खीर मैंने इंडक्शन पर चढ़ा दिया है।
तो मम्मी बोली, कल से फिर अस्पताल का सिलसिला शुरू होगा तो आज मुझे रोटी बनाने दो, तुम तो कर ही रही हो ना, इधर सारा काम तुम करो, मैं जल्दी से रोटी बना लेती हूँ। आटा मिला हुआ है, किचन साफ़ है, मुझे भारी नहीं लगता है। इस तरह से मम्मी बोली तो यहाँ पर मैं इस कढ़ाई में टमाटर की चटनी बना लूँगी, क्योंकि मम्मी को बहुत मीठा खाने का मन कर रहा था तो मैंने कहा चलो बना लेते हैं। और मेरे हाथ का पता नहीं क्यों मम्मी को अच्छा लगता है, मम्मी को, भाई को, सबको। तो मैंने कहा ठीक है बना लेती हूँ। तो मम्मी ने ही ये मलाई से घी निकाला था, इसको गर्म किया था, दाढ़ी ज़्यादा निकल गया था, इसका जो वेस्टेज होता है। मेरा भाई जो है, मेरे भाई को घी बहुत पसंद है, वो हर खाना में उसको घी चाहिए। तो मैंने कहा अब इसको मैं बॉटल में नहीं रखूँगी, इसको रोटी में यूज कर लेती हूँ, उसके बाद जो बचेगा तो रखूँगी। अब ये जो ड्रेस मैं पहनी हूँ लगभग एक साल से पहन रही हूँ। अब मेरे हस्बैंड ने कहा इसको रिजेक्ट कर दो, हो गया इतना दिन से पहनी, अब हो गया। तो अब देखती हूँ कब इसको रिजेक्ट कर पाती हूँ, क्योंकि कोई भी कपड़ा जब पुराना होता है तो वो और भी सॉफ्ट हो जाता है, पहनने में और भी अच्छा लगता है। अब देखती हूँ कब तक इसको हटा पाती हूँ। तो यहाँ पर मैं अब टमाटर की चटनी बन गई है, खीर भी बन गई है, उधर आप देख रहे होंगे रखा हुआ है। मशरूम को उधर मैंने बॉयल होने दे दिया और इधर टमाटर, प्याज, लहसुन, अदरक ये सब मैंने काट लिया है। थोड़ा ड्राई फ्रूट्स भी दूंगी। हालांकि डॉक्टर ने मम्मी को तेल मसाला बिल्कुल मना कर दिया है, मैं आगे बताऊंगी। आप लोग में से कोई भी अगर पेट दर्द से पीड़ित हैं या किसी को भी पत्थर की शिकायत है, पत्थर है पेट में, तो मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि मुझे इतना एक्सपीरियंस हो गया। मेरे सासू माँ के गॉल ब्लेडर में पत्थर, मेरे हस्बैंड का ऑपरेशन हुआ गॉल ब्लेडर के का, अब मेरी माँ का होने वाला है। मुझे काफ़ी कुछ जानकारी मिल गई, सबको पथ बना कर देते देते मुझे बहुत कुछ जानकारी मिल गई है। तो किसी वीडियो में मैं शेयर करूँगी। मैं बना तो रही हूँ मसाले वाला, लेकिन मम्मी ज़्यादा खाएगी नहीं। क्या होता है खाने से ये भी बताऊंगी। तो ये जो बचा गरम मसाला है इसको एक डब्बे में रख दूंगी। किचन तो पूरी तरह से साफ़ ही है। तो आप देख रहे हैं Achievementinall, मैं हूं आपके साथ नम्रता। चैनल पर नए हैं चैनल subscribe करिएगा, वीडियो तो पसंद आएगा ही आएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। और मैं बिल्कुल इसमें नेचुरल दिखाती हूँ, कुछ भी बनावटी नहीं, कुछ भी नहीं। जैसे मैंने कहा आज ग्यारह तारीख है, दिन भर थकी हुई थी तो इसी तरह दिन भर रही और फिर शाम में उठी। और ये मेरा भाई है, ये भी आ गया है किचन में, अपना कुछ नाश्ता वो निकाल रहा होगा उधर, क्योंकि अभी ज़्यादा समय तो नहीं है बनने में, लेकिन थोड़ा लेट से ये खाएगा। सब्जी बनेगी फिर ठंडा होगा, खीर भी ठंडा ही अच्छा लगता है। जिसने कहा दीदी कल राजमा बना लो, तो मैंने कहा मम्मी का तो अब देखो क्या होता है। बोली मम्मी नहीं खाएगी, कुछ और मूंग का दाल वाल बना देना, लेकिन राजमा बना लो। तो यहाँ पर मैंने राजमा को लगे हाथ पानी में डाल दिया है और अब जो भी ये मसाला है सबको मैंने फ्राई कर लिया है, ठंडा हो गया है। मशरूम को अब मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी। और ये जो भी आ, मैंने अभी ड्राई फ्रूट्स या टमाटर प्याज जो भी था सबको मैं मिक्सी में ग्राइंड कर लूँगी। और बाकी चीज़ तो बन ही गया है, खीर है और चटनी है, रोटी तो मम्मी ने पहले ही बना लिया है। तो मुझे क्या होता है, मुझे खाना खाने से ज़्यादा खुशी मिलती है किसी को बनाकर खिलाने में। बस मेरा तबीयत ठीक होना चाहिए। मैं भी बिल्कुल सुस्त हो गई हूँ। अब समझ में नहीं आता है कि क्यों, अब पता नहीं बार बार फैमिली में लोग परेशान हैं, क्या हैं। धैर्य बहुत रखती हूँ, लेकिन आप समझ सकते हैं कैसा लग रहा होगा कि मतलब पटना में लोग आते हैं, रहते हैं और मैं रह रही हूँ तो पटना एक जिसको कहते हैं ना, कोई चीज़ का अगर एग्ज़ाम का सेंटर पड़ता है तो लोग रिलेटिव के यहाँ जाते हैं। मेरा इस तरह से रूम हो गया है ना कि आ, कोई लोग बीमार होता है तो डॉक्टर के यहाँ जाने के लिए जब लोग मेरे यहाँ रहने आते हैं, चाहे मेरी माँ हो, सास हो, कोई भी, मुझे बहुत तकलीफ़ होती है कि साथ में खुशी का पल इंजॉय नहीं नहीं कर पाते हैं, क्योंकि जो जो जैसे मम्मी है या कोई और भी है, उनके दिमाग में तो यही चलते रहता है कल डॉक्टर के यहाँ जाना है, डॉक्टर क्या बोलेगा नहीं बोलेगा। इसके साथ क्या समस्या है कि बैठा लेता है आई जी I am S वगैरह में क्या होता है, बहुत लंबे समय तक बैठा लेता है, भूखे प्यासे तो इसकी हालत ख़राब हो जाती है। अल्ट्रासाउंड अगर है तो आप चाय भी पीकर नहीं आ सकते हैं, तो बहुत बुरा लगता है। तो आज ग्यारह तारीख है, बारह को मम्मी जाएगी वहाँ पर। तो अभी तक तो हम लोगों को, आपको मैं बता रही हूँ तेरह अक्टूबर को डेट पड़ा था, लेकिन अब तक हम लोगों को नहीं पता था क्या होगा क्या नहीं। यहाँ लगभग मेरा सब्ज़ी भी उबल रहा है। अब थोड़ा सा मुझे मैनिया बीमारी है, जैसे कि थाली वगैरह धोया भी है तो भी अब मैं इसको एक बार मैंने धो दिया था, क्योंकि आज मैंने सोचा था बहुत सारा आइटम बनाई हूँ तो इसी थाली का उपयोग करूँगी। मेरे भाई को भी इस थाली में खाना बहुत अच्छा लगता है। तो किनारे में कुछ कुछ जमा हुआ था तो मैंने इसको छुरी से निकाला, इसके पहले मैंने धोया था, मैं इसको सूखे कपड़े से पोंछूँगी। बिल्कुल खाना पीना बनाने का जगह और खाना पीना देने के समय मैं बिल्कुल साफ़ सुथरा बिल्कुल अच्छे से, इसीलिए लोग मुझे चाहे ससुराल का परिवार हो या मायके का परिवार हो बहुत लाइक करते हैं कि बहुत ही श्रद्धा से खाना बनाती है और सबको खिलाती है। और यहाँ पर भाई मम्मी सब किचन में बातचीत कर रहे हैं। मम्मी को हमेशा खुश रखने का प्रयास करते हैं। डर तो थोड़ा सा उसके मन में होगा ही, हल्का हल्का कुछ कुछ खाती है और मन उदास था। और यहाँ पर अब लगभग मेरा हो गया है, सब्ज़ी बन गया है। और जितना भी तीज में जो भी ज्वेलरी साड़ी वगैरह पहना था सब कुछ मैं धीरे धीरे समेट रही हूँ। तो साड़ी तो मैंने समेट कर रख ही दिया, दो तीन साड़ी और बचा है कॉटन वगैरह रेड वाला जो कि दिन में पहना था। तो अब यहाँ पर मैं खाना लगा रही हूँ और मम्मी भी आ गई है। मम्मी बोली दो मैं रोटी में घी लगा देती हूँ। तो मेरा भाई बोल रहा था नहीं नहीं तुम कम कम लगाओगी, दीदी को लगाने दो, ये ये बहुत अच्छा से लगाती है। तो मम्मी सारे रोटी को झाड़ रही थी, अच्छा ठीक है तुम ही लगा देना। तब फिर जब मैं खीर निकालने लगी तो याद आया खीर में तो इलायची डाला ही नहीं है। तब मम्मी ने कहा ठीक है लाओ इलायची। तो फिर मैंने रोटी में घी लगाना शुरू कर दिया और मम्मी उधर इलायची कूटने लगी। तो सब मिल के एक साथ खाने में बहुत अच्छा लगता है। मम्मी तो नीचे बैठ भी नहीं पाती है, लेकिन इतना काम करती है, इतना बहुत सवेरे उठती है। मेरे हस्बैंड बहुत गुस्सा करते हैं, मम्मी से कुछ भी मत करवाओ, लेकिन मेरी मम्मी कहती है कि अगर ऑपरेशन हो गया तब तो मैं कुछ नहीं ही कर पाऊँगी, तो इसीलिए मैं थोड़ा सा हेल्प करती हूँ। और ये जो मैं चूड़ी पहनी हूँ उसको सुर्खी चूड़ी कहते हैं। आजकल प्लेन चूड़ी मुझे बहुत पसंद आ रहा है। तो जो मैं गई थी चूड़ी मार्केट, वहाँ से मैंने प्लेन चूड़ी भी कई कलर का लिया है, लाल, पीला, हरा, गुलाबी और काला बहुत तरह का लिया है। तो ये चार चार पहनी हूँ, बहुत ही अच्छा लग रहा था प्लेन प्लेन। कभी इसके अंदर पिंक डाल देती हूँ, कभी रेड डाल देती हूँ। और ये आप लोगों को भी पता होगा कि नया में पुराना मिला के नहीं पहना जाता है। चूड़ी स्टैंड लेने गई थी तो भी कैंसिल ही हो गया। एक बहुत अच्छा बैंगल बॉक्स मैंने लिया था तो अपनी भाभी को गिफ्ट कर दिया। दोबारा फिर वो चीज़ मुझे मिला ही नहीं। तो यहाँ पर खीर में मम्मी जो है इलायची मिला दी। मैं रोटी में घी लगा रही हूँ। राजमा को भिगो कर रख दिया है। रोटी में घी लगाने के बाद जो भी घी बचेगा मैं बॉटल में रख दूँगी और यहाँ पर खाना लगाकर सब लोग साथ मिलके खाएँगे और सब साथ मिलकर खाते हैं तो अच्छे मतलब कितना भी बुरा पल हो आपके साथ, मन अच्छा लगता है, खुशी का पल अगर आप बिताएँ तो, क्योंकि अब तो आजकल हर लोग परेशान हैं तो परेशानी का गीत गाना मुझे अच्छा नहीं लगता, लेकिन ना चाहते हुए भी फिर भी मुझे बहुत कुछ मैं बता देती हूँ। तो अगर आप लोगों को बुरा लगे तो माफ़ करिएगा डियर, लेकिन मैं बिल्कुल खुशी का पल मोमेंट आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। तो यहाँ पर अब खाना रेडी है, मम्मी सबके प्लेट में खीर दे रही है। तो मैंने क्या किया, मम्मी जब खीर लगा दी तो मैंने अपने प्लेट में फिर से एक बार खीर लिया, क्योंकि मुझे मीठा बहुत पसंद था। और ये बोल रही थी कि आज अगर खीर नहीं बनाती तो मैं पछताती, क्योंकि अगले दिन बारह तारीख को जो मम्मी का टेस्ट हुआ शुगर का, तो मम्मी को डायबिटीज़ निकल गया। तो बताइए मैं कितना पछताती अगर आज मम्मी का बात नहीं मानती। वो बोल रही थी कुछ मीठा बनाओ, खीर बनाओ, खीर खाने का मन करता है। अनजाने में खा ली कोई दिक्कत नहीं था, लेकिन बाद में क्या होता है। तो डियर आज के ब्लॉग में बस इतना ही। वीडियो को पसंद करिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करिएगा। Bye bye dear, bye bye, love you all.